नमस्कार दोस्तों, Education 24 में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो आप सबके लिए बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में आपको ba 1st year के 1st semester में आपका सब्जेक्ट home science यानी कि गृह विज्ञान, उसके अंदर कौन-कौन से क्वेश्चन आने वाले हैं, इस वीडियो के अंदर मैं आपको आने वाले क्वेश्चन के बारे में बताऊंगा। तो आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा जो कि ba exam में काम करेगा। तो आइए देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। और ba 1st year के 1st semester में आपका सब्जेक्ट home science यानी कि गृह विज्ञान, उसके अंदर जो भी क्वेश्चन आने वाले हैं उन आने वाले क्वेश्चन के बारे में जानते हैं। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि इस वीडियो के अंदर मैं आपको लघु उत्तरीय प्रश्न और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न दोनों तरह के प्रश्नों के बारे में बताऊंगा। तो आप इस वीडियो को स्किप किए बिना पूरा देखिएगा ताकि आपको दोनों तरह के प्रश्नों के बारे में पता चल सके। तो आइए दोस्तों बिना किसी देरी के हम लोग शुरू करते हैं और सबसे पहले लघु उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों लघु उत्तरीय प्रश्नों में पहले प्रश्न की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आपका पहला प्रश्न दिया हुआ है, गृह विज्ञान शिक्षा का महत्व बतलाइए। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि जो गृह विज्ञान शिक्षा है, गृह विज्ञान शिक्षा का क्या महत्व है। पहले क्वेश्चन के अंदर आपको गृह विज्ञान शिक्षा का महत्व बतलाना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की तो यहाँ पर दोस्तों आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, श्वास नली के कार्यों का वर्णन कीजिए। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है कि जो श्वास नली है, श्वास नली के क्या कार्य हैं। दूसरे क्वेश्चन के अंदर आपको श्वास नली के कार्यों का वर्णन करना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की तो यहाँ पर दोस्तों आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, रक्त के कार्य पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। तीसरा क्वेश्चन कह रहा है कि जो रक्त है, रक्त के क्या कार्य हैं। तीसरे क्वेश्चन के अंदर आपको रक्त के कार्य पर संक्षिप्त में टिप्पणी लिखना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की तो यहाँ पर दोस्तों आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, नब्ज नाड़ी स्पंदन क्या है लिखिए। यहाँ पे चौथा क्वेश्चन कर रहा है कि जो नब्ज है यानी कि जो नाड़ी स्पंदन होता है, नाड़ी स्पंदन क्या होता है। यहाँ पे आपको चौथे क्वेश्चन के अंदर नब्ज के बारे में बताना है, यानी कि नाड़ी स्पंदन के बारे में आपको बताना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की तो यहाँ पर दोस्तों आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, हार्मोन की परिभाषा देते हुए ग्लूकागान एवं इंसुलिन के कार्य लिखिए। पांचवा क्वेश्चन कह रहा है कि जो हार्मोन है, सबसे पहले आपको हार्मोन की परिभाषा देना है और हार्मोन की परिभाषा देते हुए क्या करना है, हार्मोन की परिभाषा देते हुए ग्लूकागान एवं इंसुलिन के कार्य लिखना है। यानी कि जो ग्लूकागान है और जो इंसुलिन है, इन दोनों के क्या कार्य हैं, आगे आपको ग्लूकागान एवं इंसुलिन के कार्य लिखना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की तो यहाँ पर दोस्तों आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, पोषक तत्वों के आधार पर भोज्य पदार्थों का वर्गीकरण कीजिए। छठा क्वेश्चन कह रहा है कि जो पोषक तत्व है, छठे क्वेश्चन के अंदर आपको पोषक तत्वों के आधार पर भोज्य पदार्थों का वर्गीकरण करना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की तो यहाँ पर दोस्तों आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, संतुलित आहार किसे कहते हैं, पर्याप्त आहार व संतुलित आहार में अंतर स्पष्ट कीजिए। सातवां क्वेश्चन कह रहा है कि संतुलित आहार किसे कहते हैं। सबसे पहले आपको बताना है कि संतुलित आहार किसे कहते हैं, उसके बाद आगे आपको बताना है कि जो पर्याप्त आहार है और जो संतुलित आहार है, इन दोनों आहारों में क्या अंतर है, आपको इन दोनों आहारों में अंतर बताना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की तो यहाँ पर दोस्तों आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है, भोजन पकाने की आवश्यकता या पाक क्रिया के उद्देश्य बतलाइए। आठवां क्वेश्चन कह रहा है कि भोजन पकाने की आवश्यकता या पाक क्रिया के उद्देश्य बतलाइए, यानी कि हम जो भोजन पकाते हैं वो भोजन पकाने की आवश्यकता क्यों है, या फिर जो पाक क्रिया होता है पाक क्रिया के उद्देश्य क्या है। यहाँ पर दोस्तों आपको सबसे पहले भोजन बनाने की आवश्यकता के बारे में बताना है, यानी कि भोजन पकाने की आवश्यकता के बारे में बताना है। उसके बाद आगे आपको पाक क्रिया के उद्देश्य बतलाना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों आपका नवा क्वेश्चन दिया हुआ है, खमीरीकरण से क्या आशय है, स्पष्ट करते हुए इसके लाभ भी बतलाइए। नवा क्वेश्चन कह रहा है कि खमीरीकरण क्या होता है, खमीरीकरण से क्या आशय है, यानी कि यहाँ पे आपको सबसे पहले खमीरीकरण के बारे में बताना है कि खमीरीकरण क्या होता है। उसके बाद आगे आपको क्या करना है, आगे आपको खमीरीकरण को स्पष्ट करते हुए इसके लाभ भी बतलाना है, यानी कि जो खमीरीकरण है, खमीरीकरण के क्या लाभ है। यहाँ पे दोस्तों आपको सबसे पहले खमीरीकरण के बारे में बताना है, उसके बाद इसको स्पष्ट करते हुए खमीरीकरण के लाभ बताना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की तो यहाँ पर दोस्तों आपका दसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, विस्थापक पदार्थों से आपका क्या आशय है। दसवां क्वेश्चन कह रहा है कि विस्थापक पदार्थ क्या होता है, विस्थापक पदार्थों से आपका क्या आशय है। दसवें क्वेश्चन के अंदर आपको विस्थापक पदार्थों के बारे में बताना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की तो यहाँ पर दोस्तों आपको ग्यारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, वंशानुक्रम की प्रक्रिया को समझाइए। ग्यारहवां क्वेश्चन कह रहा है कि जो वंशानुक्रम की प्रक्रिया है, यहाँ पे आपको वंशानुक्रम की प्रक्रिया को समझाना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की तो यहाँ पर दोस्तों आपका बारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, गर्भावस्था के प्राकृतिक लक्षणों का वर्णन कीजिए। बारहवां क्वेश्चन कह रहा है कि जो गर्भावस्था के प्राकृतिक लक्षण होते हैं, बारहवां क्वेश्चन के अंदर आपको गर्भावस्था के प्राकृतिक लक्षणों का वर्णन करना है। और दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की तो यहाँ पर दोस्तों आपका तेरहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, भाषा विकास की विभिन्न अवस्थाओं के बारे में लिखिए। तेरहवां क्वेश्चन कह रहा है जो भाषा विकास होता है, भाषा विकास की कौन कौन सी अवस्था होती है। तेरहवें क्वेश्चन के अंदर आपको भाषा विकास की विभिन्न अवस्थाओं के बारे में लिखना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की तो यहाँ पर दोस्तों आपका चौदहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, आरंभिक बाल्यावस्था में विकासात्मक विकास पर प्रकाश डालिए। चौदहवां क्वेश्चन कह रहा है कि जो आरंभिक बाल्यावस्था होता है, आरंभिक बाल्यावस्था में क्या विकास होता है। यहाँ पे आपको चौदहवें क्वेश्चन के अंदर आरंभिक बाल्यावस्था में विकासात्मक विकास पर प्रकाश डालना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की तो यहाँ पर दोस्तों आपका पंद्रहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, क्रियात्मक विकास को प्रभावित करने वाले तत्व को स्पष्ट कीजिए। पंद्रह क्वेश्चन कह रहा है कि जो क्रियात्मक विकास है, क्रियात्मक विकास को प्रभावित करने वाले कौन कौन से तत्व हैं। पंद्रह क्वेश्चन के अंदर आपको क्रियात्मक विकास को प्रभावित करने वाले तत्वों के बारे में बताना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की तो यहाँ पर दोस्तों आपका सोलहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, संज्ञानात्मक विकास के निर्धारकों की विवेचना कीजिए। सोलहवां क्वेश्चन कह रहा है कि जो संज्ञानात्मक विकास है, सोलहवें क्वेश्चन के अंदर आपको संज्ञानात्मक विकास के जो निर्धारक है, यहाँ पे आपको संज्ञानात्मक विकास के निर्धारकों की विवेचना करना है। ये दोस्तों टोटल आपके सोलह क्वेश्चन होंगे जो कि आपके लघु उत्तरीय प्रश्न पूछेंगे। अब दोस्तों आगे हम लोग दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में पहले प्रश्न की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों आपका पहला प्रश्न दिया हुआ है, आरंभिक बाल्यावस्था में भाषा विकार को स्पष्ट कीजिए। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि जो आरंभिक बाल्यावस्था होता है, आरंभिक बाल्यावस्था में जो भाषा विकार होता है, पहले क्वेश्चन के अंदर आपको आरंभिक बाल्यावस्था में भाषा विकार को स्पष्ट करना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की तो यहाँ पर दोस्तों आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, पूर्व बाल्यावस्था में होने वाले शारीरिक विकास का वर्णन कीजिए। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है कि जो पूर्व बाल्यावस्था होता है, दूसरे क्वेश्चन के अंदर आपको पूर्व बाल्यावस्था में होने वाले शारीरिक विकास का वर्णन करना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की तो यहाँ पर दोस्तों आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, शैशवावस्था में होने वाले शारीरिक परिवर्तनों का वर्णन कीजिए। तीसरा क्वेश्चन कह रहा है कि जो शैशवावस्था होता है, शैशवावस्था में कौन कौन शारीरिक परिवर्तन होते हैं। यहाँ पे तीसरे क्वेश्चन के अंदर आपको शैशवावस्था में होने वाले शारीरिक परिवर्तनों का वर्णन करना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की तो यहाँ पर दोस्तों आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, गर्भकालीन विकास को प्रभावित करने वाले विभिन्न तत्वों की चर्चा कीजिए। चौथा क्वेश्चन कह रहा है कि जो गर्भकालीन विकास होता है, गर्भकालीन विकास को कौन कौन से तत्व प्रभावित करते हैं। यहाँ पे आपको गर्भकालीन विकास को प्रभावित करने वाले तत्वों के बारे में चर्चा करना है, तत्वों के बारे में आपको बताना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात किए तो यहाँ पर दोस्तों आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, बालक के विकास में वातावरण तथा वंशानुक्रम की भूमिका स्पष्ट कीजिए। पांचवा क्वेश्चन कह रहा है कि जो बालक होते हैं, बालक के विकास में जो वातावरण होता है और जो वंशानुक्रम होता है, इन दोनों की क्या भूमिका होती है। पांचवें क्वेश्चन के अंदर आपको बालक के विकास में वातावरण तथा वंशानुक्रम की भूमिका को स्पष्ट करना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, यहाँ पर दोस्तों आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, मानव विकास की अवस्थाओं का वर्णन कीजिए। यहाँ पर दोस्तों छठा क्वेश्चन कर रहा है जो मानव विकास की अवस्था है, छठे क्वेश्चन के अंदर आपको मानव विकास की अवस्थाओं का वर्णन करना है। यानी कि जो मानव विकास होता है, मानव विकास किन किन अवस्थाओं में होता है, क्या अवस्था होती है, यहीं पर आपको मानव विकास की अवस्थाओं का वर्णन करना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, यहाँ पर दोस्तों आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, पोषण की परिभाषा दीजिए, पोषण की विभिन्न स्थितियां लक्षणों सहित उल्लेखित कीजिए। सातवां क्वेश्चन कर रहा है कि पोषण क्या होता है। सबसे पहले आपको पोषण की परिभाषा देना है, उसके बाद परिभाषा देते हुए क्या करना है, पोषण की जो विभिन्न स्थितियां होती है, पोषण की विभिन्न स्थितियां लक्षणों सहित उल्लेखित करना है। यानी कि पोषण की जो भी स्थिति होती है उन स्थितियों को लक्षणों सहित बताना है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात की तो यहाँ पर दोस्तों आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का लास्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, पाचन तंत्र के विभिन्न भागों को विस्तार पूर्वक समझाइए। आठवां क्वेश्चन कह रहा है जो पाचन तंत्र होता है, पाचन तंत्र के जो विभिन्न भाग होते हैं, आठवें क्वेश्चन के अंदर आपको पाचन तंत्र के विभिन्न भागों को विस्तार पूर्वक समझाना है। तो ये दोस्तों टोटल आपके आठ क्वेश्चन हो गए जो कि आपके दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैंने आपको लघु उत्तरीय प्रश्न और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न दोनों तरह के प्रश्नों के बारे में बता दिया। आप इन दोनों तरह के प्रश्नों को नोट कर लीजिए और किसी किताब से सीरीज से मिला करके याद कर लीजिए। दोस्तों आज इस वीडियो को मैं पे स्किप करता हूँ, मिलता है आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक ऊपर चाहिए। Thank you दोस्तों।